शम्विधान की रक्षा के लिए बेश्ट बंगाल में जो हिंसक प्रदर्सन हो रहा है वो हिंसा बंद हो वीडितों को न्याय मिले और बेश्ट बंगाल में राष्टपती सासन लगाने की मांग को लेकर के आज हमने धीशन प्रतिक्ज्या किया है जाय? यदि 24 मही तक हमारी बात नहीं मानी गई तो 25 महीज tulee आपी यहीं बैट करके और में आत्मदा करूँगा आज सभी देशवासियों के सामने मैं चिता लगा करके और अपने राष्ट की रक्षा के लिए देशवासियों की रक्षा के लिए सफिधान की रक्षा के लिए इंसानियत और मानाउता की रक्षा के लिए आज मैंने भीष्ट प्रतिक्जा लिया है पस्चिम बंगाल में जिस तरह से चुनाओं के बाद में हिंसा हुई है और वहां लाकों लोगों की हत्या हो रही है जो ममता बनर जी सोची समझी रेनीर के तहत करा रही है और उसको छिपा रही है जब वहां भाजपा अध्यक्स जेपी नड़ा चुनाओं के पहले गए थे तो उनके उपर हमला हुआ था और इसके बाद हिंसा के बाद में जब बीजेपी के विदेश मंत्री जब वहां पहुँचे तो उनके काफिले पर हमला हुआ जब मंत्रीयों के इतनी सिकूर्टी के बाद उनके उपर हमला हो रहा है तो वहां आम पबलिक की क्या इस्थिती होगी वह भी उन्होंने दावा किया कि पुलिस की मौजूदगी में उनके उपर हमला हुआ यह निश्ची तरूप से जिस तरह से कलकत्ता कीलिंग हुई थी और 16 अगस्त 1946 में जिस तरह से जो है तो कलकत्ता कीलिंग हुई थी डाइरेक्ट एक संडे जिसका नाम दिया गया था आज उसी तरह से वही हाला बेश्ट बंगाल में पैदा हो गया है इसलिए मैं वहाँ बेश्ट बंगाल में राष्ट पती सासन लगाए जाने की माग करता हूँ मैं जगद गुरूप परमन से आचार आचार पिटत पस्वी छावनी राम घाटे उद्या से आज मैं सपत लेते हुए मैंने चीता लगाया है कि यदि बेश्ट बंगाल में 24 मई तक राष्ट पती सासन नहीं लगाया गया तो संबिधान की रक्षा के लिए इंसानियत की रक्षा के लिए मैं धर्माचार होने के नाते मैं तो कानून को हाथ में नहीं ले सकता हूँ मैं यह नहीं कह सकता हूँ कि देशवासियो तुम सस्त्र उठा करके और रोहंगी या मुसल्मानों को घुसपाइटियों को मौत के घाट उतार दो क्योंकि सम्विधान सर्वोपर ही है इसलिए मैं आदनी प्रधार मंती नर्यंद मोदी जी से उमीद करता हूँ कि बेष्ट बंगाल में राष्ट पती सासन लगाए जाए पीडितों को न्याय मिले जिनका घर जला दिया गया है उनको घर बनमा के दिया जाए जिनके हम मौत हुई है कम से कम लोगों को एक करोड रुपए पर मौत पर और एक सरकारी नौकरी दी जाए और वहाँ के जो हालात हो गए है ममता बनार जी ने चैलेंज किया था खेला हो बे और जैसे ही जो है तो इलेक्शन जो है खतम हुआ खेला सुरू हो गया और वहाँ जो हुआ है वो कलकत्ता कीलिंग की तरह है जैसे देश के पार्टी सन के समय में कलकत्ता में ये एक तरफ से नरसंगार हुआ था जिसका डारेक्ट एक्शन डे नाम दिया गय था आज वही हालात बेश्ट बंगाल में है अगर इस पर मोदी जी एक्शन नहीं लिये तो फिर जिस तरह से जो है देश का पार्टी सन उस समय हुआ था वही हालात बेश्ट बंगाल में लोगों ने पाइदा कर दिया है मैं उम्मीद करता हूँ कि जो रोहिंगिया है रोहिंगिया मुसल्मानों को घुसपाइठीयों की नेसनल्टी समाप्त करके देश से बाहर किया जाएगा अगर ऐसा नहीं होता है तो फिर पचीस मही को मेरा मरना निश्चित है क्योंकि अगर संबिधान की धज्जियां उड़ेंगी अपने सामने तो मैं देश भगत हूँ मैं निर्दोसों को मरते नहीं देख सकता हूँ इसलिए मैं अपने आपको ही चीता में जला करके स्वाह कर दूँगा